Karnataka का belagavi जिला कई मंदिरों, बड़े औद्योगिक प्रतिष्ठानों और असंख्य पर्यटक आकर्षणों वाला एक सुंदर क्षेत्र है। उनमें से सबसे प्रतिष्ठित और आध्यात्मिक स्थलों में से एक है sulebhavi का महालक्ष्मी देवी मंदिर, जो belagavi शहर से लगभग 25 किलोमीटर दूर स्थित है। sulebhavi mahalaxmi देवी मंदिर का एक समृद्ध इतिहास है और एक दिलचस्प कहानी के साथ एक प्रतिष्ठित पूजा स्थल है। इस मंदिर का इतिहास कई शताब्दियों पहले का है, जब इस क्षेत्र पर विभिन्न राजवंशों का शासन था। किंवदंतियों से पता चलता है कि मंदिर की उत्पत्ति का पता चालुक्य राजवंश से लगाया जा सकता है। sulebhavi के स्थानीय लोगों द्वारा देवी को अम्मा महालक्ष्मी देवी कहा जाता है। ये देवी वास्तव में sulebhavi गांव की स्थानीय देवी हैं। तकरीबन दो से तीन एकड़ में बसा ये मंदिर sulebhavi कस्बे के बीचों बीच स्थित है। ये मंदिर चालुक्य स्थापत्य शैली का एक बेहतरीन उदाहरण है, जो अपनी जटिल नक्काशी और भव्यता के लिए जाना जाता है। sulebhavi mahalaxmi देवी मंदिर उत्तर Karnataka में भक्ति और सांस्कृतिक विरासत का प्रतीक है। इसकी खोज की कहानी, समृद्ध इतिहास और वास्तुकला की सुंदरता इसे एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल बनाती है, जो भक्तों और पर्यटकों को देवी महालक्ष्मी का आशीर्वाद और कृपा पाने के लिए आकर्षित करती है। sulebhavi मंदिर में देवी महालक्ष्मी की मूर्ति का एक शानदार और मनोरम रूप है। मूर्ति को लकड़ी से बनाया गया है और चमकीले रंगों से रंगा गया है। महालक्ष्मी देवी एक बाघ पर बैठी हैं जो दहाड़ रहा है और उसके पंजे सामने की ओर खुले हुए हैं। मूर्ति को विस्तृत आभूषणों से सजाया गया है जो धन और समृद्धि के प्रतीक है। मूर्ति को दस हाथों से दर्शाया गया है, जिसके विभिन्न प्रतीकात्मक अर्थ हैं। ये दस हाथ महालक्ष्मी देवी की एक विशिष्ट विशेषता है। देवी महालक्ष्मी के एक हाथ में कमल है, जो पवित्रता और दिव्य सुंदरता का प्रतिनिधित्व करता है। दूसरे हाथ में वह एक पाश रखती है, जो अपने भक्तों को सांसारिक इच्छाओं और अज्ञानता के जाल से मुक्त करने की उनकी क्षमता का प्रतीक है। तीसरे हाथ में गदा है, जो अपने भक्तों की रक्षा के लिए देवी की शक्ति का प्रतीक है। एक हाथ अभय मुद्रा में उठा हुआ है, जो निर्भयता का संकेत है, जो अपने भक्तों को सुरक्षा का आश्वासन देता है।
इस प्रकार देवी महालक्ष्मी के प्रत्येक हाथ में कोई न कोई चिन्ह या वस्तु होती है जो विभिन्न अर्थों को दर्शाती है। sulebhavi के इस महालक्ष्मी मंदिर के बारे में एक अनोखी बात यह है कि आप मुख्य मंदिर के खंभों और दीवारों पर हजारों सिक्के जड़े हुए देख सकते हैं। ये सिक्के अलग-अलग जगह किलों से जड़े हुए हैं। अधिकांश सिक्के 1950 से लेकर 2009 तक के एक रुपए के सिक्के हैं। एक रुपए के सिक्कों के अलावा आप दो रुपए के सिक्के भी देख सकते हैं और ब्रिटिश काल के कुछ सिक्के भी देख सकते हैं। यहाँ महालक्ष्मी मंदिर में आने वाले लोग मन्नत मांगते हैं और मंदिर की दीवारों, खंभों पर सिक्के ठोकते हैं। ऐसी मान्यता है कि ऐसा करने से धन की देवी महालक्ष्मी माता आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करेगी। दुर्भाग्य से अब इन दीवारों या खंभों पर कोई जगह ही नहीं बची है, इसलिए कुछ लोग सिक्के लगाने में असमर्थ होते हैं। sulebhavi mahalaxmi देवी मंदिर में आने वाले पर्यटक अक्सर देवी महालक्ष्मी की मूर्ति से निकलने वाली दिव्य आभा और कृपा से मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। उनकी उपस्थिति न केवल आध्यात्मिक सांत्वना का स्रोत है, बल्कि उनके भक्तों के जीवन में धन, प्रचुरता और समृद्धि के महत्व की याद भी दिलाती है। sulebhavi की इस देवी महालक्ष्मी के कुछ विशेष और दुर्लभ गुण हैं, जिनका अनुभव आप केवल इस स्थान पर व्यक्तिगत रूप से आने पर ही कर सकते हैं। यदि आप स्थानीय लोगों से या इस मंदिर के अंदर काम करने वाले पुजारियों से जुड़ेंगे तो वे अपना ज्ञान साझा करेंगे और यह भी बताएंगे कि ये महालक्ष्मी माता किस प्रकार का आशीर्वाद देने में सक्षम है। चूंकि ये महालक्ष्मी माता का जागृत मूर्ति है, इस देवी की सदियों से पूजा और प्रार्थना की जा रही है। इस मंदिर में आने वाले सभी भक्तों पर देवी महालक्ष्मी की कृपा अवश्य होती है। चूंकि स्थानीय आबादी और संस्कृति कन्नड़ और मराठी परंपराओं का मिश्रण है, इसलिए लोग अपने अनुष्ठानों के अनुसार मंदिर के परिसर में विभिन्न त्योहारों और कार्यक्रमों को मनाते हैं। मंदिर का क्षेत्र काफी विशाल है, जिसमें प्रार्थनाओं, उत्सवों और अन्न प्रसाद आपूर्ति और वितरण के लिए समर्पित स्थान बने हुए हैं।
आमतौर पर मंदिर क्षेत्र पूरे वर्ष लगभग खाली और शांतिपूर्ण रहता है। किसी भी उत्सव या विशेष रूप से महालक्ष्मी देवी की रथ यात्रा महोत्सव के दौरान मंदिर क्षेत्र भक्तों, पर्यटकों और आसपास के गांव के लोगों से भर जाता है, जो भारी भीड़ में आते हैं और महालक्ष्मी जी की जागृत देवी का एक झलक पाने के लिए हमेशा उत्सुक रहते हैं। ट्रस्टियों और प्रबंधन के अलावा एक समर्पित ब्राह्मण परिवार है, जो सदियों से महालक्ष्मी देवी की मूर्ति और मंदिर की देखभाल करता है। इस परिवार के पुजारियों में से एक पुजारी को मुख्य पुजारी के रूप में चुना जाता है, जो निर्दिष्ट अवधि के लिए देवी महालक्ष्मी की सेवा करता है। हालांकि sulebhavi गांव इतना बड़ा नहीं है, लेकिन sulebhavi में रहने वाले लोग सौहार्दपूर्ण हैं और हमेशा अपने चेहरे पर मुस्कान के साथ भक्तों का स्वागत करते हैं। गांव के कई लोग मंदिर क्षेत्र के बाहर प्रसाद, फूल, नारियल और कपड़े बेचते हैं, जिन्हें महालक्ष्मी देवी को चढ़ाया जा सकता है। कुछ धार्मिक संगठन सप्ताह के अंत पर मंदिर परिसर में छोटे बच्चों को धार्मिक शिष्टाचार, अच्छे व्यवहार और नैतिक ज्ञान भी सिखाते हैं।
सतत देई मज सेवा आलो शरण तुला. प्रद्युम्न पाही शरण तुला. श्री विष्णू मी वस्त तुझेनो आलो शरण तुला. मधुसूदना विभजनी करिमल दहना ज्ञान भास्करा शांती सागरा भक्त मनोहर मुकुंदा परम उद्धारा भय भयहारा रखुमाई वरा सुख कनीर हरी तुझ विन क्षण दैव सम वाटो ऐसे मागणे श्री हरी वस्ता गाया बाळा माया देवी मजला तू आई काया वाचा मने सदोदित तव पदी सेवा मज देई.